टूनी एक छोटी सी चिड़िया थी जो एक छोटे से गांव में रहती थी। उसके साथ एक प्यारा सा बच्चा भी था जिसे वह चिंटू कहकर पुकारती थी। यह कहानी उनके साथी सर्दी के मौसम की है, जब हर रात बर्फबारी और ठंडी हवा गांव को आच्छादित कर रही थी। सर्दी के मौसम की ठंडक बढ़ रही थी और टूनी बच्चे के लिए चिंटू को गर्मी से बचाने के लिए कुछ सोच रही थी। एक दिन टूनी ने निर्णय किया कि वह और चिंटू एक सुरक्षित स्थान ढूंढेंगी जहां वे सर्दी की चुनौतियों से बच सकते हैं। एक सुबह टूनी और चिंटू ने अपने छोटे से गांव को छोड़कर एक आदर्श जगह ढूंढने का निर्णय किया। उनकी यात्रा में वे अनेक सुंदर और बर्फ की ढेरों के बीच से गुजरते हुए एक जादुई जंगल पहुंचे। जंगल में आते ही टूनी और चिंटू ने देखा कि पेड़ों पर चमकती हुई बर्फ चादर सा बिछी हुई थी और हवा में एक मिठास भरी खुशबू फैल रही थी। वे हैरान हो गए और उस जंगल की गहराइयों में आगे बढ़ने का निर्णय किया। जंगल की गहराइयों में चलते हुए वे एक बड़े से पेड़ के पास पहुंचे जिस पर बर्फ की चादर बिछी हुई थी। वहां एक बड़ी सी चिड़िया बैठी हुई थी जिसके पंखों से बर्फ की किरणें गिर रही थी। टूनी ने उसे देखकर चिंटू को बताया, यह जंगल हमारे लिए सुरक्षित हो सकता है। चलो हम इस पेड़ के नीचे रहेंगे। चिंटू भी खुश होकर उसी पेड़ के नीचे बैठ गया और दोनों ने वहां अपना नया घर बना लिया। जंगल की शांति और सुरक्षा ने टूनी को बहुत अच्छा लगा और वह चिंटू के साथ खुशी-खुशी उस जगह पर रहने लगी। समय के साथ वे जंगल के सुंदरी सुंदरी दृश्यों का आनंद लेने लगे। जंगल में हरे भरे पेड़ों के बीच घूमना, बर्फबारी की रातों में तारों को देखना, ये सब उनके लिए नई खोजों का एहसास कराता था। एक दिन टूनी ने चिंटू के साथ खेतों में उड़ान भरने का निर्णय किया। वे दोनों हवा में उड़ते हुए अपने पंखों की बहार का आनंद ले रहे थे। तभी एक मित्र ने उन्हें एक और जादुई जगह के बारे में बताया। वह मित्र ने कहा, तुम दोनों को वहां जाना चाहिए। वहां एक और बहुत ही अद्भुत जंगल है जिसमें हर कुछ और भी मानवता से अलग है। वहां जाकर तुम्हें अनगिनत चमत्कार देखने को मिलेंगे। टूनी और चिंटू ने उस मित्र की सुनी और तत्परता से वह जगह ढूंढने का निर्णय किया। उन्होंने बर्फबारी भरी रातों में वह जगह पहुंचने के लिए अपना सफर शुरू किया। उनकी यात्रा में वे हर तरह के जादुई दृश्यों का सामना करते थे। वे जंगल के आध्यात्मिक माहौल में खो गए और वहां एक औरत को मिला जिसने उन्हें जंगल के राजा के पास बुलाया।
जंगल के राजा के सामने पहुंचकर टूनी और चिंटू ने उनसे मिलने का आभास किया कि वहां कुछ विशेष होने वाला है। राजा ने उन्हें अपने महल में बुलाया और वहां देखा कि सभी प्राणियों के साथ एक शांतिपूर्ण और आत्मनिर्भर जीवन चल रहा था। राजा ने टूनी और चिंटू से कहा, यहाँ हर प्राणी अपने सुख शांति के साथ रहता है। यह जंगल हमें सिखाता है कि सहजता और प्राकृतिकता में ही जीवन का सही अर्थ है। टूनी और चिंटू ने उस जंगल के सुंदर वातावरण में समाहित होकर वहां अपना नया घर बना लिया। वह जंगल के राजा के साथ मिलकर सभी प्राणियों के लिए एक सुरक्षित और खुशहाल माहौल बनाए रखते थे। इस जंगल में टूनी और चिंटू ने एक नया जीवन शुरू किया और वहां के जादुई दृश्यों ने उन्हें नई ऊंचाइयों तक पहुंचाया। उनका संबंध न केवल जंगल से था, बल्कि उनकी सोच और दृष्टिकोण ने उन्हें एक नए और सुखद जीवन की ओर बढ़ने में मदद की।
बहुत ही सुंदर सर्दी की सुबह आई थी, जब tuni chidiya अपने चहचहाने भरे पंखों के साथ अपने घर के पेड़ पर बैठी थी। उसकी छोटी सी बच्ची उसके पास बैठी थी, उसकी सुरक्षा में। ठंड बहुत ही जोरों से बज रही थी और सर्दी की हवा उनकी छोटी सी गुट्टी में थर्रा रही थी।
टूनी ने अपने बच्चे को देखा और हंसते हुए कहा, आज हमें बहुत ठंड महसूस हो रही है, मेरी छोटी सी प्रिया। हमें अपनी गुट्टी को और भी गर्म बनाने की जरूरत है। छोटी चिड़िया ने माँ की ओर मुस्कान से देखा और कहा, माँ, क्या हम उस बड़े बड़े पेड़ के पास जा सकते हैं जो हमें बहुत अच्छे और गर्म डाल सकता है? टूनी ने हंसते हुए कहा, हाँ, मेरी छोटी सी बेटी, हम वहां जा सकते हैं। वहां की ऊंची शाखाओं पर हमें सुरक्षा और गर्मी दोनों मिलेगी।
दो माम बेटी ने एक दूसरे के साथ मिलकर वह बड़ा पेड़ की ओर उखा। वहां पहुंचकर वे देखे कि पेड़ की ऊंची शाखाएं उनको आलस्यपूर्ण धूप से भरी हुई थीं।
टूनी ने कहा, बच्चों, यहाँ हमें सुरक्षा मिलेगी और हम बहुत अच्छे से घर बना सकते हैं। छोटी चिड़िया ने आकर्षित होकर कहा, माँ, क्या हम एक नया और सुंदर घर बना सकते हैं? टूनी ने कहा, हाँ, बिल्कुल, मेरी प्यारी। हम सभी मिलकर एक नया और सुंदर घर बनाएंगे।
चिड़ियों ने मिलकर मिट्टी, ट्विग्स और पत्तियों का उपयोग करके एक नया घर बनाया। वे धूप की गर्मी में आराम से अपने नए घर में बैठे रहे। नया घर न केवल सुरक्षित था, बल्कि यह उन्हें सर्दी की ठंड से भी बचाए रख रहा था।
एक दिन जब ठंड और बढ़ गई और हिमपात ने अपनी बर्फबारी शुरू कर दी, टूनी ने अपने बच्चे से कहा, बेटा, हमें और गर्म रखने के लिए अब कुछ खास करना होगा। छोटी चिड़िया ने पूछा, माँ, हम क्या कर सकते हैं? टूनी ने कहा, हमें खाना ढूंढने जाना होगा। सर्दी में बहुत सारा खाना दूर जा जाता है। इस पर बच्चों ने अपनी माँ के साथ मिलकर सारे गुरुत्वाकर्षण पर्वत की ओर पलटते हुए देखा। वहां एक बड़ी सी कठिनाई आई। गुरुत्वाकर्षण पर्वत की ठंडी ऊंचाइयों पर खाना ढूंढना मुश्किल था। टूनी ने अपने बच्चों से कहा, बच्चों, हमें संगठन करके काम करना होगा। हमें समुद्र से गर्मी मिलेगी और हम वहां से खाना ढूंढ सकेंगे। चिड़ियों ने मिलकर एक दूसरे की मदद की और समुद्र की ओर बढ़ते हुए एक बड़े से तट पर पहुंचे। वहां उन्होंने एक ताजगी से उठी हुई तट पत्थर पर खड़े होकर समुद्र का सौंदर्य देखा। टूनी ने कहा, बच्चों, यहाँ हमें गर्मी मिलेगी और हम खाना ढूंढ सकेंगे। हमें उस पत्थर को हिलाना होगा ताकि समुद्र से गर्मी निकले। बच्चों ने मिलकर पत्थर को हिलाने का प्रयास किया, लेकिन वह कठिनाई से हिल रहा था। तभी एक औरती चिड़िया उनके पास आई और बोली, नमस्ते दोस्तों, मुझे देखा गया कि तुम यहाँ खाना ढूंढने आए हो। कैसे मदद कर सकती हूँ? टूनी ने धन्यवाद दिया और बताया, हमें खाना ढूंढने के लिए समुद्र से गर्मी चाहिए, लेकिन यह पत्थर हिल नहीं रहा है। औरती चिड़िया ने हंसते हुए कहा, आप चिंगारी लाओ, इससे पत्थर गर्म हो जाएगा और तुम खाना ढूंढ सकोगे। बच्चों ने उसे धन्यवाद कहा और जल्दी से चिंगारी लाई। वे ने चिंगारी का उपयोग करके पत्थर को गर्म किया और समुद्र से गर्मी निकाली। टूनी ने कहा, धन्यवाद दोस्त, अब हम खाना ढूंढ सकते हैं। चिड़ियाघर की यह tuni chidiya और उसके बच्चों की कहानी सिखाती है कि मिलकर मिलकर कठिनाइयों का सामना करना बहुत महत्वपूर्ण है। उनकी मेहनत, टीमवर्क और सहायता से वे समस्याओं का सामना करके खुशियों की ओर बढ़े।
Which story did you like? Tell us in the comment box and like and share. Don't forget to subscribe to our story.